असलामलेकूम फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब लोग हमेद करते हूं आप सब ठीक होंगे और अपने घर में फैर आफ यक्सी होंगे तो फ्रेंट्स आज है सेटेड़े का दिन और मैं बना रही हूं नश्ता और आज हम लोग सब घर हैं चुटी है अतनान की भी चुटी है बच् आज हम सब मिलके नाश्ता कर रहे हैं तो वीकंड भी हमें टाइम मिलता है कट्थे बैठ के नाश्ता करने का दरवाइस तो बच्चे जल्दी चले जाते हैं हस्बन बहुत ही जल्दी चले जाते हैं और मैं अकेली नाश्ता करती हूं तो आज हमने प्लैन किया कि चलो वीकं रेडी और अभी मैं आग बनाओन गए और ब्रेट बनाओंगी तो जैसी थस्ते से तो नहीं अब वीकंड स्टार्ट होता है अब दो फ्राइड़ से क्योंकि बच्चों को चुटी होती है फ्राइडे को लेकिन THIS कि दूटी थूड़े होती है दो हो छुटी नहीं लगता चुट कुछ नहींद कौना कि आज उडला फिर मजे कर रहे हो everything बिल्ला फिर भी शुक्र एला का बच्चों की तीन चूटी होती हैं तो अच्छा टाइम गुज़र जाते हैं लेकिन आज खल बड़ी बोरियत हो दिया और बस कुछ पाकिसान के हलाथ और वो सारे जल्से जलूस देखते के बस दुआ करते हैं पाकिसान के लिए पाकिसान में तनी ज्यादा मेहँगाई हो चुकी है तो लोगों की वहाँ भी बचारों की इंकम है नहीं है और एकस्पंसिस इतने ज्यादा बढ़ गए हैं बस यही दुआ है लाद आल्ला हमारे मुलक पे अपना रहम करे करम करे और बिख्तरी का मामला पैदा करे ताकि जहाए गरीब तब का लोग भी अपनी जिन्दीगी जो है असानी से बजार सके दिन बदिन दिन बदिन हलाद खराब ही होती जाया रहा और यहां पे भी यही हाल है मैं सूछी थी जो मेरी ग्रोसरी पहले जो है पंद्रा सोलो से मैं हो जाया करती थी अब मेरी दो हजार में भी नहीं होती और समझ नहीं आती के और समझ नहीं आती के इन्शान किस तरह से मैनेज़ करें क्योंकि कर्चे तो सारे वही हैं जो पहले हो रहे थे स्कूल की फीटित हैं बस की घर कुरत पिछली पानी जुलस्टी जरोब्वें प्राइब हां यह तो पूरी करने ही करनी भार यही दूआ यहाए ल्ह आंद आरो हैं गॉर रह्मराखें किनकी फैमिली जर्वन infantry आ हैं को फैमिलिज पाकिसान में नहीं रह सकते हैं तो पठे रहना भी जुरूरी है और जिनकी तो अच्छी सल्विस हैं अलहमदुल्ला हम लोग तो गुजारा कर रहा है लेकिन जिन लोगों की सल्विस कमें उनके लिए तो बहुत मुश्किल है फैमिलीज को यहां पर रखना और मैनेज़ करना और बस देखे मेरे एक बन चुके हैं और मैंने ब्रेड ड्रग दी है बस नाश्टर ऐसे ही रेड़ी होता है और इसके बाद मैं सफाई करूंगी और घर के काम करने एक दो और उसके बाद ग्रोसरी के लिए निकलेंगे क्योंकि कल बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलेगा क्योंक तो अब ही मेरी क्रोसरी आचुकी है और मैं मैं सेट करूंगी और सब सारी चेज़ों को उसकी जगा पर हो और बाहिए बहुत ज्यादा गर्मी थी और यूई का मौसं ही ज्यज़ा चेंज हो चूकर शाम को तो फिर भी ऑल्हम दोनल्ला बहुत अच्छा होता है कि हमाँ चल जो बचारे लेबर जो हैं दिन में काम करते हैं बाहिर आउदोर फिल्ड में तो उनके लिए तो बहुत मुश्किल है क्योंकि फीक पे जो है नोगों को हिम्मत दें तो ये मेरी ग्रोसरी है में मौस्टी ग्रोसरी जो हूँ वो मदीना से करती हूँ मौस्टी ओफर लगी होती है तो फ्राइडे सेटरडे और हो ही मैं प्रैफर करती हूँ कि इंडेज में जो है मैं ओफ में सही चीज़े ले लो और मैंने आज ये ब्रेड लिये तो इसकी मैंने डेट चेक नहीं की थी तो मैंने का चेक कर लो तो इसलिए अब भी बसासा सारी इस इस चीज़े समेट करोंगे और समेटने के बाद यज्स बड़्य को रेड़ी करूंगी और इसके बाद मैंने बनाना है खाना ख़ना बनाने के बाद इंशाललह हम लोग जाएंगे बाहिर आउटिंग के लिए मैंने बताया था तो इसलिए मैं आप जो है वो हरी वरी में सारे काम करूंगी तो इसलिए मैंने आज सोचा कि आज अगर ग्रोसरी आजएगी तो मैं सेव कर लूगी तो फिर कल मेरे लिए इतना प्राब्लम नहीं होगा रात को ठके वे आएंगे और सुबा को फिर सारी रूटीन वपते की सारी चीज़े दवारा से सेट करना तो मैनेज हो जाएगा और मैंने हजबंड से रिक्वेस्ट की थी कि मेरे लिए जो है वो वाटरमेलन लेके आईएगा और अब मैं सारी वेजिटेबल को जो है वो वाश कर लूँगी फूट औ और सारी चीज़ें तो अच्छा है कि सब कुछ वाश करके रखा हो तो फिर आपको टैंशन नहीं होती है जब आपको यूज़ करना है तो आप फॉरंस फ्रीट से निकाले और यूज़ कर सकते हैं आपनो अगर वीक एक अठी ग्रोसली कर ली जाएना तो पूरा हफता जो ह हो सकूम से घुज़र जाता है क्योंकि हस्बंड घर नहीं होते हैं अर वह आते हैं लेट निकाले तो ग्रोसली पड़े ही हो तो कुछ 95 बना लेते हैं खा लेते हैं । इसलिए फिरस्ट यह ही होते है कि प्राइडे सेटेडे में से किसी एक दिन जो है वह ग्रोसली करके प बज़ेट मैनेज करना चाहें तो मेरा ख्याल है को ज्यादा अच्छे से मैनेज कर सकते हैं क्यूंकि चावा लाटा चीनी और ओयल ये तो आप मन्थली भी ले सकते हैं लेकिन जो वीक में आपको खरीदना पड़ता है आपके फूट हो गए आपकी बाकी सबसी बगारा हो आपके में रख ली रखती हूं कि अगर मैं 300 पर वीक अगर लगाओं तो मैं अपना मैनेज किस तरह से कर लेती हूं तो आप लोगों पी कुछ इस तरह से किजेगा अगर तो आप मन्थली ग्रोसरी करते हैं क्योंकि फूट और वेजटेबल तो मन्थली हो नहीं सकती अगर आप वीकली एकते हैं तो वीकली कोशिश करें कि लेडिस जो है न वह अपना टार्गेट रखें कि मेरा वीकली जो है न वह इतना बजट मेरा बनना चाहिए ग्रोसरी का उसमें आपको दूध हो चिकन हो मटन हो जो भी है आपको मैनेज करना आपना चारचर किलो लाकर रख तो कोशिश करें कि अपने किचन को जो है न गिंटरोल करें जैसे हलाज चल रहे तो आप फिर अपना मैन्यू बीडिसाइड कर सकते हैं आज में चीकन बना लूँगी आज में एक दिन वेow Sul सेट करके जो है नहीं अपना वीक अच्छा गोजार सकते हैं तो यह फिर एना अब आपके लिए आसानिया प्यादा करें और फ्रेंट्स यह देखिए आज मैंने जो है वह गोल गप्पे ओवन में बनाएं वह पंसार की शोप से मिल जाते हैं ने ग्रोसरी शोप से बने वे गोल गप्पे में इनकें बिलकुल टिक्किया बनीवी होती अपको फ्राइबी कर सकता है और आज मैंने जिंधिया इसय प्राइब कम है तो मैं प्रेंग जाते हैं तो अभी मैंने दैं बड़े डिप किया वे थे और एक आलू पहले से पढ़ावा था और चने भी पढ़े वे थे तो यह सारी चीज़ें डाल के जो है मैं गोलगपों में मिक्सर बनाऊंगी और साथ पानी बनाने के लिए मैंने इमली जो है वो लेकिया भी थी जो सुपर मार इसको डिप किया हुए और अभी मैं इसके अंदर डालूँगी चाट मसाला और नमक यह मैं फिलिंग बना रही हूं और जो फिलिंग बच्चे के उसके बाद मैं इसमें नहीं डाल के दैंबड़े खालूंगी क्योंकि मुझे दैंबड़े बहुत पसंद है तो यह मैं इसक क्योंकि हारी सोहरीम ने बहुत शोड डालावा था मामा हमें बना के दें तो मैं निका अच्छा चलो यह तो जटबट से बन जाएगा तो आप बना देती हूं यह देखें यह मैंने इमली जो है वह मैंने भी गो के रखी हुई थी और अभी मैं इसको ड्रेन करूंगी और यह जो पानी है वह बहुत मज़े का बनता है और मैं बच्चों के लिए बना रही हूं तो इसलिए मैं ज्यादा खटा नहीं बनाऊंगी अगर आप बनाना चाते हैं तो आप इमली थोड़ी ज्यादा डाल सकते हैं और लेमन साल्ट भी डाल सकते हैं लेकिन लेमन साल्ट म और साथ में सलुरी जीरा पाउडर जीरा पाउडर थोड़ा साल्ट आम शोड पाउडर और इमली का पानी काला नमक और साथ में सबस चटनी भी डालते हूं धन्य पुदीने की जो चटनी होती है और भी डाल देती अगर आपने गोल कप्पे खाने हैं तो उसके दुरान आपने पानी नहीं पीना और बाद में एक पान से 10 मिनिट वेट करना है अगर आपने दें बड़े सोरी गोल कप्पे खाने हैं तो अब इसमें डालूंगी मैं सबस चटनी यह मैंने डाली थी सबस में चेंपो दीना धनी तो यह मेरा बहुत मज़े का जो है वो बोल कप्पों का पानी बन चुका है आप भी बड़े इजी ली घर बना सकते हैं वैसे तो यह मेरा पानी रड़ी हो चुका और मेरे की रिंग भी रड़ी हो चुकी और अब में और हरीम जो है वो फिल करेंगे और आप मैं टेस्ट कर रहे हूं कि मुझे कंट्रोल नहीं हो रहा लेकिन मुझे थोड़ा सा खटा ज़्यादा लग रहा है और आप मैं इसके अंदर पानी और अभी मैंने आम चूर नहीं डाला आम चूर जो है वह मैं सेपरेट अपने बावल में डालूंगी बच्छों के लिए नहीं डाल रहे और यह ब्लैक पिपर यह बहुत ही मज़ेका पानी बनता हो और आप इसके अंदर जो है यह जो दहीं बड़े में बनाएंगे अगर आपके पास कभी गोल गप्पे ना हो आप यह वाले दहीं बड़े इसके अंदर डाल के आप खाएं इससे भी बहुत मज़ेक लगते हैं जैसे वह हम लोग चंठ चट तो ऐसी बन जाती है भुट मज़ेका लगते हैं स्विअंटमाटों प्याज़ों काले चने वालु वह यह बहुत मज़ेके बनते हैं और यह यह ब呢 यह बहुत अच्छा एडिया कभी आपका दिल करें गोलकप एक खाने को तो आप ग्रोसरी शोप से लेके आए और इन भी विरें और चाहे ओवन कर लें तो आप इनको वहत इसलिए यह है वो घर में बच्चों को बना कर दे सकते तो आज हमने खुब अपना वीकेंड जो है वह एंजॉय किया और लेकिन अभी भी मेरी कुकिंग रहती और मैं कुकिंग करके इसलिए बाहर जाना जाती हूं कि फिर रात को ठके आएंगे और सुबानाश्ता भी करना है और पिर कल का दिन ज्यादा भी जिरेगा तो इसलिए क अब चैटल जो है वह मेरे पर इतना ज्यादा बर्ड़न और स्विशी संड़े को मैं बहुत जादा पैनिक हो जाती हूं और गुस्सा ऑते हैं कि काम का लोड बहुत ज्यादा होता है आपके पास टाइम नहीं होता तो इसलिए भी तो यह मैं बना धीं पिलिंग कर रही हू ये मैं अपने लिए और अपने लिए तो नहीं डालूँगी कैचप लेकिन हरीम कैचप डालती है या तो इमली के चटनी हो वो खट्टी मिठी वाली वो भी पड़ी निवी में पहले बना कर रखती हूँ लेकिन अभी रमदान के बाद से मन दुबारा नहीं बनाई तो हरीम क मैं कहते हूं कि आप कैचप डालके खा लेना मिठी चटनी के बजाए तो हरीम जो है वो कैचप डालके खाएगी और बाकी में और हारिस तो मिठा नहीं खाता हारिस को गोल गप्पे बहुत पसंद है और आज भी इसी की फरमाईश पर गोल गपे बना रही हूँ मैं तो यह और अगर वीडियो अच्छी लेगी तो कमेंट सुरूर कीजेगा दुआओं में याद रखिएगा तो इन्शाला मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ और एक नए वी लोग के साथ अला हाफिज